हेलो माई फ्रेंड वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम बात करेंगे कि वास्तो नुसार एलिफेंड का स्टैचू रखने से आपको घर में क्या-क्या फाइदा होता है और आपको वास्तो नुसार एलिफेंड कौन-कौन सी डिरेक्शन में रखना चाहिए और उसकी ट्रंक किस तरह की होनी चाहिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना ना भूने साथ में बेल आइकन जरूर दबा दे आपको मेरे चैनल की नई अपडेट्स बिलती रहें शुरू करते हम आज का वीडियो सबसे पहले मैं आपक चोटे चोटे अगर आपका जो गेट है इस बात को ध्यान रखना है अगर आपका गेट नौर्टीस इस या नौर्थ की तरफ है तो वहां पर आपको बहुत है भी एलिपेंट नहीं रखना चोट चोटे आप दो एलिपेंट रख सकते हैं जिनकी ट्रंग उपर की तरफ हो और उनका जो फेस है वह बाहर की तरफ हो वह आपके घर में पॉजिटीव एनर्जी को लाता है और नेगरिटीव एनर्जी को अंदर में आने केता और इस ये आपकी मत्दब को प्रोटेक्ट करता है नेक्स्ट अगर आपके घर में पढ़ने मारे बच्चे है तो उनके वह विज्डम और गुद्धी मता का प्रतीक है और इससे आपके बच्चों को स्टेडी करने में बहुत हैं वह कुछ जो भी लॉन करेंगे वह उसको भूलेंगे नहीं पाल में लियुक्त नमबर तीन है ऑपको अपने घड़ की अगर आप नौर्थ ऐस्त में एक ऐलीफंट एक तो , आप अपने लाइफ में नजांतिक योर घंडेन है जैन लेच में आपaryल रखक तुमएस उसका लिए तरहीं पर हो दोश हो जो आपके नुड़ दिशा है वह भी एक्टिव रहती है तो आपको नौत में भी एक चूटा से आपको बहुत ही रिजल्ट पिस नियुक्त आपको अपने जैसे आपका बोर्किंग प्लेस होता है उस पे भी आपको छोटे छोटे भी आप रख सकते हैं यह को बहुत बड़ा यह नहीं कि आपाती का बहुत बड़ा स्टेचू रखे हैं उससे भी वहाँ पर बहुत पॉजिटिव एनरजी आती है पॉजिटिव उर्जा आती है आपके कारे टेबल पर चहां भी आप आप आपस में काम करते हैं आपको उसको रखने से बहुत ही अच्छी विसर्ट देखने को मिलेंगे इससे आपके परिवार में एकता और प्यार बना रहता है आशा करते हैं आपको अच्छे लगे होंगे और आपने घर पर और ऑपिस में जरुब अप्लाई करेंगे और कोई भी चीज एक डम असर नहीं करते हैं अच्छे देखने को मिलते हैं आप अपने घर में जरुब अपने जरुब अपने जरुब आपको देखने को मिलेंगे आपने नहीं वीडियो नहीं जानकारे के साथ मुश्कार